Hello everyone, welcome to all of you in exam Guru. दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग Airforce Y group exam 2023 के लिए जीके एंड जीएस के 25 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का सॉल्यूशन देखने वाले हैं। ये सारे क्वेश्चंस मैं आपको डिटेल्ड सॉल्यूशन के साथ करवाऊंगा, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। और दोस्तों, जितने भी क्वेश्चंस मैंने आज के वीडियो में इंक्लूड किए हैं वो सारे के सारे क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर के ट्रेंड को ध्यान में रखते हुए ही बनाया गया है और आने वाले परीक्षा में भी आपको डायरेक्टली यही सारे क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। इसके साथ ही दोस्तों, अगर आप इन सारे क्वेश्चंस का पीडीएफ फाइल डाउनलोड करना चाहते हैं तो पीडीएफ फाइल डाउनलोड करने का लिंक मैंने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, उस पर क्लिक करके आप सभी लोग पीडीएफ डाउनलोड कर लेना। वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों, एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है आप सभी के लिए। अगर आप Airforce Y group exam की तैयारी कर रहे हो और आपने अभी तक GK GS and current affairs cover नहीं किया है तो दोस्तों आप सभी के लिए एक Ebook लॉन्च किया गया है जिसमें 1000 से भी ज़्यादा important one liner questions Hindi and English दोनों लैंग्वेज में इंक्लूड किए गए हैं और इस Ebook को खास तौर पर Airforce Y group exam 2023 के लिए ही तैयार किया गया है। अगर आप इस Ebook को पढ़ लेते हो तो आपको जीके जीएस में कहीं से भी और कुछ पढ़कर जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। सो गाइज, अगर आप इस Ebook को परचेज करना चाहते हो तो मैंने अपना WhatsApp number 9430042848 इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहां से आप मुझे मैसेज करके इस Ebook को परचेज कर लेना। चलिए दोस्तों, अब आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो पहला क्वेश्चन है आज का, रिकेट्स नामक रोग में शरीर का निम्नलिखित में से कौन सा अंग प्रत्यक्ष तौर पर प्रभावित होता है? दोस्तों देखिए, रिकेट्स रोग से हमारे शरीर की हड्डियां प्रभावित होती है, यानी कि ए ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। दोस्तों रिकेट्स एक्चुअली में बचपन में होने वाली एक बीमारी है जो कि मुख्य रूप से विटामिन डी की कमी से होती है और जब विटामिन डी की कमी हो जाती है तो जो हड्डियां होती है ना वो काफ़ी कमज़ोर हो जाती है और आसानी से टूटने लगती है। सो अगर हमें रिकेट्स रोग से बचाव करना है तो भरपूर मात्रा में हमें लेना होगा क्या? विटामिन डी लेना होगा। और विटामिन डी कहाँ से मिलता है? तो यह मिलता है सूर्य की रोशनी से। इसके बाद अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 127, विकल्पों में वर्णित इकाइयों में से अन्य की तुलना में कौन सी इकाई सबसे बड़ी है? चार यूनिट्स दिए गए हैं, टेरा, हेक्टो, गीगा और डेका। आपको बताना है कि इनमें से सबसे बड़ी इकाई कौन सी है। तो देखिए दोस्तों, डेका, डेका का मतलब होता है ten to the power one. फिर इसके बाद आ गया हेक्टो, हेक्टो का मतलब है ten to the power two. फिर इसके बाद आ जाता है गीगा, गीगा का मतलब है ten to the power nine and सबसे लास्ट में आता है टेरा, जिसका मतलब है ten to the power twelve. So इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option number A, terabyte जो है ना, इसका value ten to the power twelve होता है। ये इन बाकी चारों से सबसे बड़ी इकाई है।
इसके बाद अगला क्वेश्चन है 128 नंबर, भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में यह वर्णित है कि संसद के पास संघ सूची में शामिल किसी भी मामले के संबंध में कानून बनाने की विशेष शक्तियां हैं? देखिए दोस्तों, संसद के पास जो संघ सूची होती है उसमें शामिल किसी भी मामले के संबंध में कानून बनाने की विशेष शक्तियां होती है, यह किस आर्टिकल के तहत कहा गया है? तो यह कहा गया है दोस्तों आपकी आर्टिकल 246 के तहत, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है 129 नंबर, उत्तराखंड की संस्कृति के संदर्भ में काफुली किसका नाम है? दोस्तों देखिए यहाँ पर बात की जा रही है उत्तराखंड की संस्कृति के बारे में, तो जो काफुली है ना यह एक भोजन का नाम है। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। यह भोजन पालक और मेथी के पत्तों से तैयार किया जाता है और दोस्तों इसे गढ़वाल जैसे क्षेत्र में धापड़ी के नाम से भी जाना जाता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है my journey transforming dreams into action, यह पुस्तक इनमें से किसकी आत्मकथा है? दोस्तों यह पुस्तक आत्मकथा है डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की, यानी कि बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। फिर इसके बाद अगला क्वेश्चन है 31 नंबर, वर्ष उन्नीस सौ उनचास में इनमें से किस बैंक का राष्ट्रीयकरण किया गया था? दोस्तों 1949 में भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण किया गया, यानी कि ए ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है 32 नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश पारंपरिक रूप से एक दही आधारित तरीदार व्यंजन से संबंध रखता है जिसे यखनी के नाम से जाना जाता है? दोस्तों यह व्यंजन तैयार किया जाता है जम्मू एंड कश्मीर में, यानी कि सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है 33 नंबर, भारत के निम्नलिखित क्षेत्रों में से किस क्षेत्र में सफेद वेलदार बगुले के प्राकृतिक निवास स्थान का व्यापक वितरण है? तो यह है दोस्तों आपका उत्तर पूर्व में, यानी कि ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। दोस्तों भारत के पूर्वोत्तर में पूर्वी हिमालय के तलहटी में यह पाया जाता है और इसे दोस्तों आई you C N के द्वारा रेड लिस्ट के लिस्ट में शामिल किया गया है। तो यह क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है, इसका आप लोग याद रखना। इसके बाद अगला क्वेश्चन है 134 नंबर, तेरह ताली नाम का लोक नृत्य निम्नलिखित में से किस राज्य के साथ पारंपरिक रूप से संबंधित है? दोस्तों हाल ही फिलहाल के एक साल से ट्रेंड देखा जा रहा है कि चाहे Airforce के हो या फिर कोई और भी डिफेंस एग्जाम हो, आर्ट एंड कल्चर से रिलेटेड क्वेश्चंस की संख्या बढ़ती जा रही है। इसीलिए मैं आपको सारे शिफ्ट में 2 से 3 ऐसे आर्ट एंड कल्चर के क्वेश्चंस करवा रहा हूं जो आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो इन क्वेश्चंस को आप लोग बिल्कुल ध्यान से देखना। बाकी के जो history, geography, polity and science के क्वेश्चंस हैं वो सब आप पहले से रिवीजन करते आ रहे हो, आपका रिवीजन चलते रह रहा है। लेकिन जो आर्ट एंड कल्चर के नए क्वेश्चंस आपको जितने भी मैं करवा रहा हूँ ना, उन सभी को हो सके तो एक बार नोट डाउन भी करते चलना। तो देखिए 34 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। दोस्तों यह जो तेरह ताली नामक लोक नृत्य है यह राजस्थान से संबंधित है।
इसके बाद अगला क्वेश्चन है 35 नंबर, गुप्त प्रशासन के संदर्भ में वीथी शब्द किसको संदर्भित करता था? दोस्तों जब गुप्त साम्राज्य था तो उस समय वीथी का मतलब होता है प्रशासनिक इकाई, यानी कि बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है 36 नंबर, भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में बन्नी नस्ल की भैंस मुख्य रूप से पाली जाती है? दोस्तों इस नस्ल की भैंसें पाली जाती है गुजरात में, यानी कि डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है सैंतीस नंबर, डैश पठार गारो हिल्स, खासी हिल्स और जयंतिया हिल्स में उपविभाजित है, जिसका नाम इस क्षेत्र में रहने वाले जनजातीय समूहों के नाम पर रखा गया है। दोस्तों यह क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और एयर एसएससी के एग्जाम में तो कई बार रिपीट भी हो चुके हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, मेघालय का जो पठार है ना, यहाँ पर पाया जाता है दोस्तों गारो, खासी और जयंतिया हिल्स के निवासी। इसके बाद अगला क्वेश्चन है अड़तीस नंबर, निम्नलिखित में से कौन सी पृथ्वी की सतह की निकटतम परत है जिसमें सभी मौसमी परिवर्तन होते हैं? यह क्वेश्चन मैंने इससे पहले दो तीन बार ऑलरेडी आपको करवा चुका है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, जो क्षोभ मंडल है ना, वह पृथ्वी की वह परत है जिसमें सभी मौसमी परिवर्तन देखने को हमें मिलते हैं और यह दोस्तों आपकी जमीन से ऊपर 10 किलोमीटर तक फैली हुई है। अगला क्वेश्चन है, इक्थियोलॉजी इनमें से किससे संबंधित है? दोस्तों जो इक्थियोलॉजी है ना, यह संबंधित है मछलियों के अध्ययन से, यानी कि बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है 40 नंबर, 1751 में the siege of Arcot, ठीक है, यानी कि अर्काट की युद्ध घेराबंदी में कौन विजयी हुआ था? दोस्तों इस युद्ध में विजयी हुआ था अंग्रेज, यानी कि डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है 41 नंबर, भारत के संविधान का कौन सा भाग नागरिकों के कर्तव्यों से संबंधित है? दोस्तों भारत का संविधान का भाग ये, ठीक है, ये आपके किससे संबंधित है? नागरिकों के कर्तव्य से। अब नागरिकों के कर्तव्य से कहने का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है दोस्तों कि फंडामेंटल ड्यूटीज। तो दोस्तों फंडामेंटल ड्यूटीज क्या है, ये आपके आ जाते हैं पार्ट फोर ए में, ठीक है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि किस पार्ट में फंडामेंटल ड्यूटीज आते हैं तो यह आता है पार्ट फोर ए में। और दोस्तों fundamental duties and fundamental rights दोनों में मेजर डिफरेंस क्या है? तो देखिए, जब भी अगर आपके फंडामेंटल राइट्स का हनन होता है तब आप supreme court and high court जा सकते हो अपील करने के लिए, किस आर्टिकल के तहत? आर्टिकल 32 के तहत। लेकिन वही अगर आपके फंडामेंटल ड्यूटीज का हनन होता है तब यह कोर्ट में इन्फोर्सेबल नहीं है, यानी कि फंडामेंटल ड्यूटीज हनन होने के मामले में आप किसी भी के खिलाफ कोर्ट में जाकर शिकायत दर्ज नहीं कर सकते हैं।
और अगर मैं बात करूं टोटल फंडामेंटल ड्यूटीज की, तो टोटल फंडामेंटल ड्यूटी की संख्या 11 है। पहले यह 10 था, लेकिन 86th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट होने के बाद इसमें एक और फंडामेंटल ड्यूटीज ऐड हो गया, जिसके बाद से वर्तमान में इसकी संख्या 11 है। इसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन है 42 नंबर, डैश के आर्थिक सर्वेक्षण में थालीनॉमिक्स पेश किया गया था। दोस्तों थालीनॉमिक्स यह किसने पेश किया था? तो यह दोस्तों आपका पेश हुआ था 2019 और 20 के सर्वेक्षण में, यानी कि बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है 43 नंबर, चेराव नृत्य किस राज्य का एक पारंपरिक नृत्य रूप है? दोस्तों यह नृत्य आपका संबंधित है मिजोरम से, यानी कि बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है 44 नंबर, मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? दोस्तों मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी है स्टेपीज, जो कि मध्य कान में पाई जाती है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है 45 number, British viceroy Lord Curzon ने बंगाल का विभाजन किस वर्ष किया था? दोस्तों बंगाल का विभाजन हुआ था 1905 में, यानी कि ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। और किसके द्वारा किया गया था? तो यह किया गया था दोस्तों लॉर्ड कर्जन के द्वारा। अगला क्वेश्चन 146 नंबर, भारत के राष्ट्रीय अभिलेखागार की स्थापना किस वर्ष की गई थी? दोस्तों भारत का जो अभिलेखागार है इसकी स्थापना की गई थी 1891 में, यानी कि सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। और दोस्तों अगर मैं बात करूं वर्तमान की, तो वर्तमान में जो विभाग है वो 1911 में नई दिल्ली में आकर स्थापित हुआ था। अगला क्वेश्चन है 47 नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा दुनिया का तीसरा सबसे ऊंचा पर्वत है? वर्ल्ड थर्ड हाईएस्ट पर्वत, तो यह है दोस्तों आपकी कंचनजंगा, यानी कि बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है 48 नंबर, निम्नलिखित में से क्या अस्थि मज्जा द्वारा बनाई गई रक्त कोशिका का एक प्रकार नहीं है? देखिए दोस्तों अस्थि मज्जा के द्वारा बनाया जाता है जो रक्त कोशिका यानी कि ब्लड सेल्स, उसका एक टाइप इनमें से कौन नहीं है? तो वह नहीं है दोस्तों अस्थि शोषक, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है 49 नंबर, निम्नलिखित में से किस उपकरण का उपयोग विद्युत प्रवाह के मापन के लिए किया जाता है, चाहे वो दृश्य धारा हो या फिर प्रवृत्ति धारा? यानी कि दोस्तों यहाँ पर चाहे वो एसी हो या फिर डीसी, उसे मेजर करने के लिए कौन सा डिवाइस यूज करते हैं? तो हम करते हैं दोस्तों एममीटर का। सी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। 50 नंबर क्वेश्चन है दोस्तों की हड्डी के घनत्व और सामर्थ्य के ह्रास को क्या कहा जाता है? यहाँ पर आपके हिंट के लिए मैं बता दूं कि ऑप्शन नंबर डी और ऑप्शन नंबर सी गलत है, <laughs> तो आप इस क्वेश्चन का राइट आंसर कमेंट करके बता दा, या तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा या फिर ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। सो गाइज फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें। इसके अलावा दोस्तों अगर आप Ebook परचेज करना चाहते हो तो मेरे WhatsApp नंबर 9430042848 पर मैसेज करके परचेज कर लेना। सो गाइज मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी को आपके एग्जाम के प्रिपरेशन के लिए बेस्ट ऑफ लक।